हाय एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है मेरे channel my life my style with Priya में। और दोबारा मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक अमेज़ॉन और flipkart shopping haul.
I feel good.
Product इतने डिले होकर आए हैं, एक एक करके आए हैं, जिसकी वजह से प्रोडक्ट को ओपन करने में मुझे प्रॉब्लम हुई है और काफ़ी दिनों से प्रोडक्ट मेरे एक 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 करके इकट्ठे होते जा रहे हैं। सो आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ और चलिए जल्दी से देख लेते हैं shopping haul की इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। लेट ना करते हुए सबसे पहले वीडियो देखते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये मैंने मंगाया है अमेज़ॉन से जो प्रोडक्ट। चलिए सबसे पहला प्रोडक्ट हम देखते हैं अपना कि ये क्या आया हुआ है। चलिए, जैसा कि आप सबको पता है मुझे अनबॉक्सिंग करना बहुत पसंद है, वो भी आप सबके सामने। सो मैं अनबॉक्सिंग भी आपके सामने ही करूँगी और मैं देखूँगी कि इसमें क्या है, उसके रिव्यूज़ मैं आपसे शेयर करूँगी। अगर आपको अच्छा लगता है, आपको पसंद आता है तो अपने अपनों के पास आप इसको शेयर ज़रूर करिएगा। ओके, सो ये है एक ग्लू गन जो मैंने मंगाया है अमेज़ॉन से। ये है फ्रेंड्स। और फिर इसके साथ एक और चीज़ इसमें आई हुई है, इसमें ये पांच ग्लू स्टिक्स भी आई हुई हैं। ग्लू गन मैं इतने दिनों से इसलिए नहीं मंगा रही थी और मैंने इसको ऑर्डर इसलिए कर दिया क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं घर में जो कि टूट जाती हैं, उसको फिक्स करने के ये काम आता है। और इसको मैं अभी यूज़ नहीं की हूँ because अभी इसकी अनबॉक्सिंग मैंने आपके सामने की है। जब मैं इसको यूज़ करूँगी तो इसका एक रिव्यू आपको ज़रूर और दिखा दूँगी किसी भी वीडियो के साइड में, ताकि आप देख सकें कि इसका जो मेल्टिंग पावर है वो कितना है। वैसे इसकी वायर वगैरह सारे ठीक ठाक हैं, अभी तो इसको मैंने ओपन भी नहीं किया है, या चलिए ओपन करके ही देख लेते हैं इसको साथ में। ओके फ्रेंड्स, ये है ये प्रोडक्ट जिसमें कि ये आपको ट्रिगर दिया हुआ है। ट्रिगर जैसा ये गन की शेप में होता है, इसे इसीलिए इसको ग्लू गन कहा जाता है। यहाँ पे आप इस इसके ग्लू स्टिक को फिक्स करते हैं और ये मेल्ट होने में at least two to three minutes लेता है। फिर उसके बाद इसको आप किसी भी चीज़ को फिक्स करने में यूज़ करते हैं। ये है इसका बटन ऑन ऑफ का। यहाँ पे एक लाइट का भी ऑप्शन दिया गया है, शायद ये ऑन होगा तो इसको रेड कलर का जलना चाहिए। ये इसकी कॉर्ड है, इसकी वायर भी लंबी है, ठीक ठाक है। और इसके साथ ये चीज़ दी हुई है जो ये यहाँ पर फिक्स होती है ताकि आप अपनी ग्लू गन को ऐसे करके रख सकें। और इसके साथ है ये ग्लू स्टिक जो इसके साथ फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको यूज़ करेंगे आप और आगे आपको ज़रूरत है तो आप इसको और भी मंगाएं।
ये है वो पैकेट, देखते हैं इसमें क्या आया है। ओके फ्रेंड्स, ये आया है पेंट के लिए एक रोलर मैंने मंगाया है, जिसमें कि आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने अपने डाइनिंग लिविंग रूम का वॉल मेकओवर डाला है। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक इस आ, सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप प्लीज़ उस लिंक को ज़रूर फॉलो करिएगा और मेरा वॉल मेकओवर देखिएगा। स्टेंसिल वॉल मेकओवर है। आ, मैंने ये पेंट ब्रश मंगाया है अमेज़न से, जो कि काफ़ी ठीक ठाक है। It's not very good, it's not very bad, ठीक है। इसका फोम बहुत ही ज़्यादा लूज़ है, जो कि इतना लूज़ होना नहीं चाहिए, बट ठीक है, आप छोटे मोटे ब्रशिंग में इसको यूज़ कर सकते हैं। ये है बड़ा साइज़, ये है उससे छोटा साइज़ और ये है सबसे छोटा size. This one is very cute, ये बहुत क्यूट है। ये तीन मंगाया है मैंने और सबकी प्राइस स्क्रीन पे मेंशन होगी because मुझे याद नहीं है, शायद वन ट्वेंटी फाइव का मुझे तीन ब्रश पड़ा है, जो कि मार्केट में आपको इतने सस्ते में नहीं मिलेगा। सो, ये ब्रश मैंने मंगाया है। Let's move to the next product.
Okay friends, next product open करते हैं। ये सारे बहुत छोटे छोटे से प्रोडक्ट हैं जो कि तुरंत ही इनकी अनबॉक्सिंग हो जाती है। आप मेरे रिव्यूज़ को फॉलो इसलिए करिएगा क्योंकि मेरे रिव्यूज़ पेड नहीं हैं, अमेज़ॉन कोई पेड रिव्यू नहीं कराता। ओके, ये मैंने मंगाया है कमांड हुक्स जो कि ट्रांसपेरेंट है। ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही यूज़फुल चीज़ है घर में आपके। जैसे कि आपको घर में कुछ भी हैंग करना है, उसको आप उसके लिए जो है नेलिंग कराते हैं, घर में ड्रिलिंग कराते हैं, कहीं कील ठुकवाते हैं, और ये छोटी मोटी चीज़ों को जैसे कि फ़ोटो फ्रेम हो गया, आ, कोई छोटी सी घड़ी है आपको दीवार में लगाने के लिए, उसके ये बहुत काम आता है। ये मेरे पास एक सेट ऑलरेडी था और ये मैंने दूसरा मंगाया है। इस पर देख सकते हो ये साइज़ में बहुत छोटे हैं, ये इस तरीके के हैं, साइज़ में बहुत छोटे छोटे से हैं। आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ इसके अंदर कुछ स्ट्रिप्स दी हुई होती हैं जो कि इनको वॉल पे पेस्ट करना होता है, फिर उसके ऊपर इन इनके हुक्स को पेस्ट करना होता है। शायद इसके बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते, बट मैं आपको ज़रूर इस चीज़ को रिकमेंड करूँगी कि प्लीज़ इसको ज़रूर ले जाइएगा ताकि घर में ड्रिलिंग और नेलिंग की ज़रूरत ना पड़े, जब तक कि कोई बहुत हैवी चीज़ ना हो। वैसे इसमें कई वैरायटीज़ आती हैं, कई इसमें टाइप्स आते हैं कि आप आपको कई वेट के मिल जाते हैं कि कितने वेट को आपको हैंग करना, उसके अकॉर्डिंग इसके साइजेस बड़े बड़े भी आते हैं। ओके, नेक्स्ट प्रोडक्ट देखते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रोडक्ट है अमेज़न से, जिसको मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है because मैं इसको बिना ओपन किए रह नहीं पा रही थी और इसमें कोई रिटर्निंग होता भी नहीं है। ये मैंने मंगाया है, आप देखे होंगे इस तरीके के वॉल स्टिकर्स जिसको आप अपने वॉल पे पेस्ट कर लेते हैं निकाल कर। ये नंबरिंग करके दिए हुए होते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो इसमें के मैंने कई मंगाए हैं जिनको मैंने ऑलरेडी वॉल पे पेस्ट कर रखा है, जो कि मैं आपको इमेज में साइड में दिखा दूंगी। ये भी मैंने अमेज़न से मंगाया है। इसमें भी रिव्यूज़ बहुत मायने रखता है because किसी के पेस्टिंग जो है बहुत अच्छी नहीं होती, गम बहुत अच्छे नहीं होते कि वो अच्छे से पेस्ट हो जाए और वेस्ट ऑफ मनी हो जाता है। इसलिए प्लीज़ ये आप रिव्यूज़ को फॉलो करते हुए ही मंगाइएगा, क्योंकि मैंने जितने मंगाए थे उसमें से एक का आ, पेस्टिंग बहुत अच्छा था, मगर बाकी एक जो था उसका कलर भी बहुत ही हल्का था, जो कि वॉल पे भी नहीं पता चल रहा था, वो कहीं भी नहीं पता चल रहा था। और बाकी जितने भी थे एक को छोड़ के सभी अच्छे थे। सो मैं उसकी सारी फ़ोटोज़ और एक वीडियो मैं साइड में डाल दूँगी, आप उसको भी देख लीजिएगा। इस प्रोडक्ट देखते हैं। इसको मैंने पहले ओपन किया था because मुझे इसको चेक करना था ये सही है या नहीं है, क्योंकि इतना लेट ना हो जाए कि सबके रिटर्निंग टाइम निकल जाए। सो ये मैंने एक मंगाया था चेस्टॉन का ड्रिलिंग मशीन, जिसकी वजह से अभी आ, मुझे प्रॉब्लम ये होती थी कि कहीं भी ड्रिल करने के लिए किसी को भी किसी को बुलाना पड़ता था जिसके पास ड्रिलिंग मशीन हो और वो ड्रिलिंग करने में हेल्प करे, क्योंकि घर को अभी मेरा नया घर है, सो उसको डेकोरेट करने में मुझे बार बार ज़रूरत पड़ती थी। सो मैंने इसको चला के चेक कर लिया है फ्रेंड्स, और ये काफ़ी अच्छा है। बट इसके साथ एक इशू ये हुआ कि इसमें इन्होंने ये आगे का जो फ्रंट का ड्रिल करने के लिए इसमें इंस्ट्रूमेंट दिया होता है वो इसके साथ फ्री था। ये भी काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पे मिला है, बट ये वुडन ड्रिलिंग के लिए इंस्ट्रूमेंट प्रोवाइड किया है, ना कि वॉल के लिए। अगर आपको वॉल पे करना है तो आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। और ये टेन एम एम का ड्रिलिंग मशीन मैंने मंगाया, इलेक्ट्रिक ड्रिल, जो कि हाउस होल्ड यूज़ के लिए होता है। ये काफ़ी अच्छा है, ये भी गन शेप में है, इसको मैंने चेक कर लिया है। सो, ये आप ले सकते हो। इसके साथ इसको इसकी पेंच दी हुई होती है इसको टाइट करने के लिए, और स्क्रू दिया होता है ढीला करने के लिए, और साथ में एक मैनुअल इंस्ट्रक्शन भी होता है। सो, ये एक फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि यूज़फुल है आपके हिसाब से तो आप ले सकते हो, अदरवाइज़ नहीं आपको लगता है कि यूज़फुल है तो आप इसको अवॉइड करके आगे बढ़ सकते हो। बट ये यूज़फुल है क्योंकि हर घर में कहीं ना कहीं कील ठोकना या किसी ना किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। सो मैंने इसको मंगाया है। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रोडक्ट हम अपना देख लेते हैं, वो मैंने मंगाया है ये। अमेज़न की एक सबसे अच्छी खासियत ये होती है कि वो किसी भी प्रोडक्ट को काफ़ी अच्छे से रैप करके भेजती है, उनकी पैकेजिंग अच्छी होती है। किसी किसी की बहुत ख़राब होती है, जैसे कि बबल रैप में आप देख सकते हैं पैक होके आया है। और ये मैंने मंगाया है, आप इसे कह सकते हो ये एक तरीके का हैंगर का काम करता है, but again a bamboo product. और इसको मैं हैंगर की तरह यूज़ नहीं करने वाली हूँ, इसका मैं यूज़ कहीं और करूँगी, वो मैं आपको बताती हूँ। ये एक्सपेंड होता है इस तरीके से, लाइक this. यहाँ पे पीछे दो हुक दिए हुए हैं जिसको आप वॉल पे हुक कर सकते हो, और फ्रंट पे इस पे ये कुछ भी आप हैंग करने के लिए यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं, और आप इसको जितना चाहो उतना एक्सपेंड कर सकते हो। ये काफ़ी लंबे में एक्सपेंड होता है और वापस जित इसको जितना चाहो उतना सिकोड़ सकते हो। आप इसे जितना चाहो उतना एक्सपेंड कर सकते हो, जितना चाहो उतना श्रिंक करके यूज़ कर सकते हो। इसे मैं यूज़ करने वाली हूँ अपने बालकनी में। आ, ये यूज़ होने वाला बालकनी में मेरे प्लांट को क्लिम करने के लिए, जो कि मेरा मॉर्निंग ग्लोरी का प्लांट है और वो दीवार पे चढ़ने वाला प्लांट है। है ये इस, इसकी ये जितनी भी पट्टियां हैं काफ़ी पतली हैं, बट ठीक है, मुझे लगता है कि ये इतना बुरा नहीं है। काफ़ी फ़ाइन क्वालिटी है, आप देख सकते हैं क्वालिटी बहुत फ़ाइन है।
काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। क्योंकि ऐसे प्रोडक्ट्स के प्राइस थोड़े से कॉस्टली होते हैं, बट ये अच्छे प्राइस में मुझे मिल गया। इसके कई सेलर्स हैं इसके लिए, आप देख सकते हो, आपको जिसका समझ में आता है, because इसके साथ शिपिंग चार्ज भी ऐड है, क्योंकि ये कोई ब्रांडेड प्रोडक्ट है नहीं, ये हैंडमेड है। तो ये मैंने मंगाया है अमेज़न से। चलिए नेक्स्ट प्रोडक्ट देख लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रोडक्ट देख लेते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये प्रोडक्ट मैंने मंगाया है अमेज़न से। ओके, ये अगेन एक अमेज़न से मैंने मंगाया है। ई फोर्टीन बेस का विप्रो का बल्ब, गार्नेट बल्ब है ये। ये कैंडल शेप में आता है। ये मैंने अपने साइड लैम्प के लिए मंगाया है। ये तीन वॉट का बल्ब है जो कि दो के सेट में आया हुआ है। एक को मैं यूज़ कर रही हूँ और एक को मैंने रखा है। इन सब के डिटेल्स मैं आपको दे दूँगी। जनरली इलेक्ट्रिक के शॉप पे मिलते नहीं अगर आप बहुत बड़े शोरूम पर नहीं जाते हो तो, इसलिए मैं मुझे इसको ऑनलाइन मंगाना पड़ा। इसकी भी लाइटिंग वगैरह अच्छी है, तो इसके बारे में कुछ खास रिव्यू है नहीं, चूँकि ये ब्रांडेड है, विप्रो का है, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ अगर आपको पसंद आता है। ऐसे ही मैं आगे आने वाले वीडियोस में सारे शॉपिंग हॉल लेके आती रहूँगी और शॉपिंग टूर भी लेके आऊँगी। सो प्लीज़ अगर आप अभी तक मेरे पिछले वीडियोज़ नहीं दे, देखे हैं तो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक शेयर कर दूँगी, प्लीज़ आप उसको ज़रूर चेकआउट करिएगा। So friends, till then bye bye, take care, good night.